नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि जो भारत के अंदर जो कोर्ट हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या फिर हाई कोर्ट है, उनकी भाषा यानी लैंग्वेज क्या होनी चाहिए, हिंदी या इंग्लिश, या फिर हिंदी के अलावा जो भी किसी भी क्षेत्र में वहाँ की राष्ट्रीय भाषा का मतलब उसके अंदर राष्ट्रीय भाषाओं के अंदर उसको दर्जा दिया गया है, तो क्या वो इंक्लूड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और ये मुद्दा क्यों चर्चा में आया है, इसी के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। देखिए, हाल फिलहाल में क्या हुआ है, द हिंदू में ये न्यूज़ आई है कि हाल फिलहाल में गुजरात के हाई कोर्ट में एक केस चल रहा था, contempt of court का केस चल रहा था, यानी न्यायालय की अवमानना। और वहां पर एक शख्स को बुला रखा था जो एक एक पत्रिका चलाते हैं, उस पत्रिका का नाम है सामना भ्रष्टाचार का। तो यहाँ पर जैसे द हिंदू एक न्यूज़पेपर है, वैसे ही वो एक न्यूज़पेपर होगा, पत्रिका गुजरात की है ये। तो वहां पर क्या हुआ, जब वो व्यक्ति सामने हाई कोर्ट में जब गए तो वहां पर जब वो अपनी ही रीजनल लैंग्वेज यानी कि गुजराती में बात कर रहे थे, और उनको रोकते हुए गुजरात के जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनको रोकते हुए कहते हैं कि आप जो हैं वो अपनी ये गुजराती लैंग्वेज में नहीं बोल सकते हैं, आपको इंग्लिश में बात करनी पड़ेगी। अगर आप इंग्लिश में बात करने में अनकंफर्टेबल हैं, आपको नहीं आती है, आप उसके बारे में नहीं जानते हैं, तो हम आपको एक ट्रांसलेटर प्रोवाइड करवा देते हैं। तो यहीं से एक मुद्दा स्टार्ट होता है, क्या इंग्लिश इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किसी व्यक्ति जिसकी अभिव्यक्ति यानी आर्टिकल 19 के अंदर कहा गया है कि वो अपने विचारों को व्यक्त कर सकता है, अपने विचारों को अपने लोगों के सामने रख सकता है, उसको ये आज़ादी है, संविधान उसको ये आज़ादी देता है, और उसके ऊपर ये पाबंदी लगाते हुए उसको रोका जा रहा है कि आप इंग्लिश में बात मत करिए, आप मतलब कि इंग्लिश में बात करिए, आप गुजराती में बात नहीं कर सकते। साथ ही साथ आर्टिकल 21 में जहां पर यह बात कही गई है कि हर व्यक्ति को अधिकार है न्याय मिलने का, तो राइट टू जस्टिस भी यहां पर एक तरीके से देखा जा रहा है, उसका भी वहां पर अवहेलना की जा रही है, उसको भी दिया नहीं जा रहा, क्योंकि अगर आप किसी को बोलने नहीं देंगे तो वो कैसे साबित करेगा जो उसने किया वो गलत है या सही है, वो अपने विचार कैसे सामने रखेगा। तो उसको राइट टू जस्टिस का भी मतलब उसको दिया नहीं जा रहा वहां पर। तो ये सारी चीजें यहाँ पर उठ के आ रही हैं, तो इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं कि इंग्लिश इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, क्या इंग्लिश को हटा देंगे तो आ, क्या प्रॉब्लम, क्या मतलब कि क्या परेशानियां आ सकती हैं, या फिर क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, सुविधाएं हो सकती हैं इस चीज़ के लिए। हर व्यक्ति जो इसको, हर किसी को तो इंग्लिश, भारत में हर किसी को इंग्लिश तो आती है नहीं, तो वो कैसे न्याय प्राप्त करेगा। तो ये सारी चीज़ों की हम जिक्र करने वाले हैं इसी वीडियो के अंदर। अच्छा, तो थोड़ा बहुत हम बैकग्राउंड जानते हैं। देखिए, भारत के अंदर जो न्यायालय है या फिर कोर्ट है, हम बात करते हैं मुगल के टाइम से। मुगल के टाइम में उर्दू चलती थी, उर्दू से फिर फारसी ट्रांसफर हुई, फारसी से जब यहाँ पर अंग्रेज आ गए तो अंग्रेजों के टाइम में भी जो वहाँ पर अधीनस्थ न्यायालय यानी सबऑर्डिनेट कोर्ट हुआ करते थे, तो वहाँ पर भी फारसी चला करती थी। तो ये ट्रांजिशन फेज हमने देखा है। फिर क्या हुआ, अंग्रेजों ने एक कोडिफाई सिस्टम, अ, मतलब इंट्रोड्यूस किया जो इंग्लिश में था, ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश को बना दिया अंग्रेजों ने। फिर यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है आर्टिकल 343, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। जब देश आजाद हो गया था ना, जब देश आजाद हुआ तो कहा गया कि भारत की ऑफिशियल लैंग्वेज, देखिए एक ऑफिशियल लैंग्वेज एक ऑफिशियल पर्पस, दो अलग-अलग चीजें हैं। देखिए इन्होंने कहा कि ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो क्यों, क्या होगी, वो हिंदी होगी, भाषा देवनागरी लिपि, जैसे इसमें लिखा हुआ है ना ये देवनागरी जो लिपि है, तो इसके अंदर होगी ऑफिशियल लैंग्वेज होगी, लेकिन ऑफिशियल पर्पस नहीं होगा। ध्यान रखना दो चीजें, ऑफिशियल लैंग्वेज और ऑफिशियल पर्पस। फिर कहा गया कि जब देश आजाद हो गया, फिर वहां तक कहा गया कि भारत का संविधान के टाइम प्रारंभ होते समय कहा गया कि हम इंग्लिश को 15 सालों तक रखेंगे। भाई 15 सालों तक इसको एक ऑफिशियल, अ, तौर पे हम इसका यूज करेंगे, और अगर प्रेसिडेंट चाहें तो इंग्लिश के अलावा हिंदी या फिर कोई भी अगर भाषा वो चाहते हैं तो वो इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये बात बोली गई थी कब, जब देश आजाद हुआ था। अब ये 15 साल सर, अब इतना टाइम हो गया, 75 साल होने वाले हैं, अब क्या हो गया कि ये अभी भी चल रहा है, पच-, 15 साल के कंप्लीट नहीं हुए, इसके बारे में अभी चर्चा करने वाले हैं, ठीक है, ओके। अब या फिर एक तो हमने आर्टिकल कौन सा देखा 343, जिसमें क्या कहा गया कि भारत की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या होगी, हिंदी होगी। अब आते हैं आर्टिकल 348 का क्लोज 1 का सब क्लोज ए। आर्टिकल 348 का क्लोज 1 और सब क्लोज ए में क्या बात कही गई है, ध्यान रखना। इसमें कहा गया अगर पार्लियामेंट जब तक कोई कानून नहीं बना देती, जब तक कोई कानून बनाकर, अ, प्रोवाइड नहीं कर देती, तब तक सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट की जितनी भी कार्रवाई होंगी, जितनी भी प्रोसीडिंग होंगी, वो किसके अंदर होंगी, वो इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर होंगी। ध्यान रखना ये क्या बात बोली जा रही है, 348 आर्टिकल के अंदर ये बात बोली गई है, उसके 1 क्लोज के सब क्लोज ए में ये बात बोली गई है कि जब तक पार्लियामेंट नहीं प्रोवाइड कर देता कोई, अ, लैंग्वेज, तब तक सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है वो कौन सी लैंग्वेज यूज करेंगे, वो इंग्लिश यूज करेंगे। फिर एक अगला आर्टिकल है 348 सी है, 348 का क्लोज 2, जिसमें यह बात बोली गई कि ये जो आप 348 का क्लोज 1 की बात कर रहे हैं ना, इसमें जो प्रावधान है इसमें थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं। चेंज कैसे, अगर राज्यपाल चाहे, अगर राज्यपाल चाहे राष्ट्रपति से एक अनुमति ले सकते हैं, और राष्ट्रपति से अनुमति लेकर उच्च न्यायालय, ध्यान रखना यहां उच्च न्यायालय की यानी हाई कोर्ट की बात हो रही है, तो जो चाहे रा-, राज्यपाल चाहे तो राष्ट्रपति से अनुमति लेकर उच्च न्यायालय के अंदर हिंदी या फिर वहां के जो, अ, क्षेत्र आ रहा है वहां की कोई भी रीजनल लैंग्वेज वो ऐड कर सकते हैं। ये बात बोली गई है 348 आर्टिकल में उसके क्लोज 2 के अंदर कि किसी भी क्षेत्र के किसी भी राज्य के अंदर अगर राज्यपाल चाहता है, अगर Governor चाह सक-, Governor चाहे तो वहां पर इंग्लिश के अलावा वो हिंदी या फिर वहां की कोई भी लैंग्वेज है वो इंक्लूड कर सकते हैं। क्या ऐसा हुआ है? बेशक हुआ है। कहां कहां पर? उत्तर प्रदेश में, बिहार में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, यहां पर जितनी भी कार्रवाई वो हिंदी का उपयोग करते हैं, यानी इंग्लिश पर, अ, language of official English जो आ, क्या क्या कहा था मैंने, ऑफिशियल पर्पस, ऑफिशियल पर्पस के लिए हिंदी वहां पर यूज की जा रही है। तमिलनाडु में क्या है, तमिलनाडु में अभी फिलहाल चल रही है बात तमिल को शामिल करने की, तो ये चीजें हो सकती हैं। तो अब मुद्दा क्या आया, मुद्दा वहां पर जो, जो contempt of court का जो, क्या कह रहे हैं, जो रिपोर्टर जो आए हुए थे जिनके ऊपर contempt of court लगा हुआ था, तो उनको चाहे तो वो गुजराती में बोल सकते थे। जब उनको बोला गया कि आप इंग्लिश में बात मत करिए, आप इंग्लिश में बात करिए, आप गुजराती में बात मत करिए, तो सारा केस आ जाता है अब Governor के पास। वहां पर Governor ने अप्लाई नहीं कर रखा कि आप गुजराती में भी बोल सकते हैं, वहां अभी तक बात नहीं हुई। कितने कितने राज्यों ने बोल रखा है, तो यहाँ आपके सामने लिखा हुआ है, ठीक है। एक चीज दूसरी बात बोली गई, तो Governor ने तो कह दिया कि ठीक है आप राज्य के अंदर चाहें तो कोई भी लैंग्वेज जो है वो यूज कर सकते हैं इंग्लिश के अलावा। साथ ही साथ ये बात बोली गई कि ये जो चीज है वो सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज से रिलेटेड है, ना ये कि आप हाई कोर्ट में अगर कोई जजमेंट हो रहा है तो आप उस जजमेंट को चेंज कर रहे हो, वो चीज नहीं होगी, ठीक है, ये चीज बात बोली गई। साथ ही साथ ये बोल दिया गया कि इस संविधान में यह बात बोली गई कि अंग्रेज जो इंग्लिश है वो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय की प्राथमिक भाषा के रूप में मान्यता देती है। देखिए यहां पर साथ ही साथ एक बात और बोली गई थी कि आप भले ही इंग्लिश की, इंग्लिश के अलावा दूसरी भाषा यूज कर सकते हो, लेकिन अगर कोई मतलब कि जजमेंट पास हो रहा है तो उस जजमेंट को आप इंग्लिश में ही प्रोवाइड करवाएंगे। एक तरीके की ये बात भी है वहां पर। तो यहां पर संविधान में ये प्रायोरिटी तो दे दी गई ना, इंग्लिश जो है वो सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जो प्राथमिक भाषा के रूप में है। क्लियर यहां पर। अब आगे चलते हैं थोड़ा सा। अब राज्य भाषा, अब यहां पर एक चीज देखिए, यहां पर मैंने आपको लोग आपको एक आर्टिकल पढ़ाया ना, आर्टिकल 348, 348 का क्लोज टू, तो ये तो आर्टिकल हो गया। इसमें तो ये बात बोल दी गई कि राज्यपाल चाहे तो एक लैंग्वेज ऐड कर सकता है वहां के सुप्रीम हाई कोर्ट के अंदर, सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं हो रही है, हाई कोर्ट के अंदर। अब अगली बात क्या बोली गई, ये जो चीज थी ना 348 का आर्टिकल, 348 आर्टिकल का सब इसका क्लोज टू, इस चीज को लागू करने के लिए एक एक्ट आता है, ध्यान रखना, ये लिखने से बात नहीं हो जाती है, इसको लागू करने के लिए एक एक्ट आया, वो एक्ट था Official Languages Act 1963, जिसके अंदर पावर दी गई राज्यपाल को, यह अधिकार दिया गया कि राष्ट्रपति से ऑथराइज कर ले, उनसे बात कर ले कि हाँ मैं यहाँ पर जो है वो एक इंग्लिश के अलावा दूसरी लैंग्वेज यहाँ पर इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं, तो वो ऐड कर सकते हैं। तो वहां पर जो सुप्रीम कोर्ट है, क्या होगा, वहां के जो निर्णय पारित होंगे हिंदी या फिर वहां की राज्य की किसी अन्य भाषा के प्रयोग में अनुमति दे सकते हैं। परंतु ध्यान रखना है यहां पर एक बात है, परंतु इसके साथ ही साथ इसका अंग्रेजी में अनुवाद भी संलग्न है, मतलब कि इंक्लूडेड है यहां पर। ऐसा नहीं है कि आपने इंग्लिश को अलग कर दिया, इंग्लिश को यहां पर आप लोगों को ऐड करना पड़ेगा, वहां पर इंग्लिश के अंदर भी ऑर्डर निकालने जरूरी हैं, ध्यान रखना है इस चीज को। यानी इंग्लिश तो चलेगी ही चलेगी वहां पर साथ में।
यह प्रावधान करता है कि कोई, यह प्रावधान करता है कि जहां कोई निर्णय आया, कोई आदेश आया, ऐसी किसी भाषा में पारित किया जाता है तो मतलब कि वहां पर इंग्लिश के अलावा अगर किसी दूसरी भाषा में पारित किया जाता है तो उसका अंग्रेजी अनुवाद भी होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है। अब इससे क्या पता चल रहा है? इससे ये पता चल रहा है ना कि जो संविधान है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, उसने ये प्रोवाइड कर दिया इंग्लिश जो है वो प्रायोरिटी के ऊपर है, ठीक है। लेकिन आप ऐसा नहीं है कि इंग्लिश में ही, इंग्लिश के अलावा दूसरी भाषा भी यहाँ पर इंक्लूड कर दी गई है। ये सिर्फ और सिर्फ हाई कोर्ट के अंदर है। अभी सबऑर्डिनेट कोर्ट की बात करेंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में कहीं पर भी इसका उल्लेख नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में कहीं पर भी उल्लेख नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट में कौन सी लैंग्वेज चलेगी? इंग्लिश। भैया सुप्रीम कोर्ट की कोई लैंग्वेज है ही नहीं एक तरीके से। वहां पर यह बात बोली गई थी कि जब तक कोई लैंग्वेज प्रोवाइड नहीं करवा दी जाती पार्लियामेंट के द्वारा, तब तक वहां पर जो प्रोसीडिंग्स हैं वो इंग्लिश में की जाएंगी। क्लियर? अच्छा, आगे चलते हैं। अब एक बात करते हैं, जो लिटिगेंट है, अभी जैसे वहां पर मुकदमेबाजी कर रहे हैं, जो वादी है वो मुकदमेबाजी है, वो अदालत में गए। अब अदालत में उनको बोलने से अगर रोक दिया गया तो एक तरीके से तो उनका मौलिक अधिकार का हनन हो गया ना। बात समझने की कोशिश करो, उनको अधिकार है, ये मौलिक अधिकार है उनका कि वो वहां पर जो खड़े हों, जो उनके ऊपर कार्रवाई चल रही है वो उनको समझ सकें, उसके अंदर वो भाग ले सकें, वो तो उनका मौलिक अधिकार है। ये आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 अगर उनको इन चीजों करने से रोका जा रहा है तो भाई साहब उनके इनके इन अधिकारों का हनन किया जा रहा है। ध्यान रखना, जो ये मुकदमेबाजी को मैजिस्ट्रेट के सामने उस भाषा में बोलने का अधिकार है जिसे वो समझता है। अगर मैं हिंदी समझ रहा हूं तो मैं मैजिस्ट्रेट के सामने हिंदी बात, हिंदी में बात करूंगा। अगर मैं तमिल समझ रहा हूं तो मैं तमिल में बात करूंगा। मेरे पास वो अधिकार है, क्योंकि वो आर्टिकल 19 देता है कि मैं अपने मतलब भाषा का, मैं अपने विचारों को व्यक्त कर सकता हूं। और सही उसी संविधान में, हमारे संविधान में एक आर्टिकल 21 हमें न्याय का अधिकार भी देता है कि मुझे न्याय मिलने का अधिकार है। अगर आप मुझे बोलने की ही स्वतंत्रता नहीं देंगे तो मुझे न्याय कहां से मिल जाएगा? तो ये चीज है। तो यहां पर अगर भाषा बीच में ला दी जाती है तो यहां पर ये दो आर्टिकल बीच में आके खड़े हो जाते हैं कि आप उनका हनन कर रहे हो, और सबसे प्रायोरिटी तो आर्टिकल को दी गई है यहां पर। क्लियर? और इसीलिए इनका ध्यान रखते हुए संविधान ने, संविधान में क्या किया गया था, ये शामिल किया गया था कि पूरी कार्रवाई समझने का अधिकार है जो यहाँ पर मुकदमेबाजी कर रहे हैं। अभी यहाँ पर एक आगे चल के हम एक चीज़ पढ़ेंगे कि अगर वो जो वहाँ पर लिटिगेंट हैं उनके ऊपर कोई मुकदमा चल रहा है या फिर उनके ऊपर इन्होंने कोई जजमेंट पारित किया गया है, वो चाहें तो उस जजमेंट को कन्वर्ट करवा सकते हैं दूसरी लैंग्वेज के अंदर, तो और ट्रांसलेट करवा सकते हैं, और उस ट्रांसलेशन का कोर्स जो है वो कोर्ट भुगतेगा। क्लियर? यहाँ पे आओ जरा, अब आते हैं सबऑर्डिनेट कोर्ट की बात। सबऑर्डिनेट कोर्ट में क्या होगा? देखिए सबऑर्डिनेट कोर्ट में जो लैंग्वेज होगी वो सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 में यहां पर एक जो लागू किया गया था, इसके प्रारंभ में जो भाषा बोली गई थी ना, ये वो होगी। दरअसल सीधी साफ सब स्पष्ट शब्दों में बात करूं तो अधीनस्थ यानी सबऑर्डिनेट सबऑर्डिनेट अरे क्या बोल रहा है, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के अंदर जो लैंग्वेज होगी वो वहां जो राज्य सरकार है वो चाहे अपनी उन भाषाओं को बदल सकती है। यानी वो अगर राज्य सरकार चाहे हिंदी करना तो वो हिंदी कर सकती है, तमिल कर सकती है, आसामी कर सकती है, वो जैसी लैंग्वेज चाहे वहां के सबऑर्डिनेट कोर्ट में वो लागू कर सकती हैं। ध्यान रखना इस चीज़ का ध्यान, और ध्यान साथ ही साथ एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि जो मैजिस्ट्रेट है वहां पर वो अंग्रेजी में निर्णय देंगे, ठीक है, वो निर्णय देंगे वो अंग्रेजी के अंदर, आदेश निर्णय, आदेश या डिक्री जो भी निर्णय होंगे वो अंग्रेजी के अंदर पारित करेंगे, इसको कन्वर्ट किया जा सकता है। दूसरी बात, जो एविडेंस होंगे उसको वो राज्य है जिस राज्य में जिसके ऊपर एक कार्रवाई चल रही है वो एविडेंस है वहां की उसी लैंग्वेज में वो ले सकते हैं। और यहाँ पर ये बात बोली कि ना, अभिवक्ता को अंग्रेजी में अगर उनको ज्ञान नहीं है उस स्थिति में क्या होगा, वो अनुरोध करते हैं अदालत से कि उस भाषा का अनुवाद उपलब्ध करवाया जाए, तो यहाँ पर उसको उपलब्ध करवाया जाएगा और इसका खर्च कौन सहेगा, कोर्ट सहेगा। ध्यान रखना इस चीज की। तो सबऑर्डिनेट कोर्ट, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में क्या होगा, लैंग्वेज जो है वो वहां की गवर्नमेंट जो है वो अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकती है। कैसे? दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 272 में कहा गया था कि राज्य सरकार उच्च न्यायालयों के अलावा अन्य सभी न्यायालयों की भाषा का निर्धारण करेगी। मोटे तौर पर साफ इसका तात्पर्य यह है कि जिला अदालतों में इस्तेमाल की जाने वाली भाषा राज्य सरकार के निर्देशानुसार क्षेत्रीय भाषा होगी। हिंदी हो सकती है, वो वहाँ की कोंकणी हो सकती है, वो वहाँ की गुजराती हो सकती है, तमिल हो सकती है, तेलुगु हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि किस क्षेत्र में या फिर किस राज्य में हम बात कर रहे हैं। क्लियर यहाँ पे। अब ये बात करें कि अंग्रेजी का इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों अंग्रेजी जो है वो इंग्लिश जो है वो इतनी यूज की जा रही है। देखिए जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट में ये तो है नहीं कि सिर्फ सिर्फ उत्तर भारत के केस आते होंगे जहां पर ज्यादातर हिंदी बोली जाती है। भाई सुप्रीम कोर्ट है, पूरे देश के केस आते हैं यहाँ पर। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर पूरे देश के जहां पर अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं उनके सबके केस आते हैं, ठीक वैसे ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो जज हैं, जो वकील हैं, वो भी तो देश के अलग अलग हिस्सों में आते होंगे। भाई अलग अलग हिस्सों से आते हैं, कोई तमिलनाडु से आया हुआ है, कोई यहाँ पर आंध्र प्रदेश से, कोई तेलंगाना से, कोई उत्तर प्रदेश से, अलग-अलग क्षेत्र से आए हुए हैं। तो वहां पर जरूरी नहीं है कि उनके सामने जो दस्तावेज, जो डॉक्यूमेंट उनके सामने रखे गए हैं वो उस डॉक्यूमेंट को उस भाषा में समझ पाएं। इंग्लिश के अलावा अगर कोई दूसरी भाषा है तो भाई वो उनके बारे में जानते ही नहीं होंगे। तो इसलिए इंग्लिश इंपॉर्टेंट हो गई यहाँ पर। दूसरी चीज़ ये थी, अगर इंग्लिश नहीं होगी तो वहां पर वो अपना काम सही ढंग से कर नहीं पाएंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अपने सारे निर्णय किसके अंदर देते हैं, इंग्लिश के अंदर देते हैं। तीसरी बात ये बात बोली गई थी 2019 में कोर्ट के द्वारा यह निर्णय लिया गया कि क्षेत्रीय भाषाओं के अंदर भी अनुवाद किया जाएगा, यानी ट्रांस, ट्रांसलेशन किया जाएगा, इसकी शुरुआत की गई थी। क्लियर? अब समझो जरा इंग्लिश के महत्व को समझो। एक है यूनिफॉर्मिटी। यूनिफॉर्मिटी के मतलब कि वर्तमान में जितने भी हमारे देश में भारत की न्यायिक प्रणाली है वो एक अच्छी तरह से विकसित हो चुकी है, एकीकृत है। मतलब कि जो उत्तर प्रदेश में जो कानून है इंग्लिश के अंदर वो सेम टू सेम पूरे भारत में भी तो है ना, वो हरियाणा में, वो राजस्थान में, ऐसा नहीं है कि अलग अलग चल रहा है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। एक होती है आसान पहुंच। आसान पहुंच मतलब कि इजी एक्सेस हो चुका है कि भी कोई वकील अगर हरियाणा से निकलकर दूसरे क्षेत्र में जा रहा है, मैं कहूँ कि वो तमिलनाडु में जा रहा है, तो वहाँ पर वो चाह कर वहाँ पर आसानी से उन चीज़ों को समझ सकता है, क्योंकि वहाँ पर लैंग्वेज उनको इंग्लिश ही मिलेगी। सेम वो जस्टिस के ऊपर भी होती है। अगर हम किसी जस्टिस का, किसी भी जज का ट्रांसफ़र कर रहे हैं, मैं तो नहीं कर रहा, मतलब गवर्नमेंट अगर ट्रांसफ़र करती है तो वो दूसरी जगह पर जाते हैं तो उनके लिए वो चीज़ें आसान हो जाती हैं, क्योंकि जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश रखी गई है। तो यहाँ पर सीमलेस ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र हो सकता है, आसान पहुँच हो सकती है, यूनिफॉर्मिटी होती है, एक एकीकृत संरचना यानी एक यूनिफाइड स्ट्रक्चर दिया गया है। भारत में जो न्यायिक प्रणाली को एक एकीकृत संरचना प्रदान की गई है, किसके द्वारा? इंग्लिश के द्वारा ही। क्लियर। एक संपर्क भाषा है, संपर्क भाषा यानी लिंक लैंग्वेज। बहुत हद तक हम अंग्रेजी भाषा के एक तरीके से देखा जाए तो इसने एक कनेक्टिविटी का काम किया है। हमारे देश में दो दर्जन आधिकारिक भाषाएं हैं, दो दर्जन आधिकारिक भाषाएं हैं, तो यहाँ पर अलग-अलग भाषा को अगर इंक्लूड करते चलेंगे तो यहाँ पर मामले ही सामने सही नहीं हो पाएंगे। ऑलरेडी भारत के अंदर कितने मामले जो हैं वो कोर्ट के अंदर पेंडिंग चल रहे हैं। अगर एक और लैंग्वेज का फैक्टर इनके अंदर इंक्लूड कर दिया जाएगा तो ये मामले कभी भी सुनवाई में आ ही नहीं पाएंगे। अब आगे की राह क्या है, देखिए पच्चीस पच्चीस हमारे देश में विभिन्न हाई कोर्ट हैं। अगर इनकी आधिकारिक भाषा का अगर मुद्दा खड़ा हो जाए तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। प्रॉब्लम क्रिएट कैसे कि आप सोचिए कि एक क्षेत्र का मतलब कि आज हरियाणा या राजस्थान से निकलकर कोई जस्टिस, कोई जज है, वो जाते हैं किसी भी तमिलनाडु क्षेत्र यानी दक्षिण साइड में, साउथ साइड में जाते हैं। अगर वहाँ के जो हाई कोर्ट में लैंग्वेज ऑलरेडी डिसाइड की हुई कि इस लैंग्वेज में बोला जाएगा, इस लैंग्वेज में निर्णय किए जाएंगे, तो वो अपने निर्णय सही ढंग से दे ही नहीं पाएंगे, उनके सामने वो चीज़ें प्रॉब्लम हो जाएंगी, तो यहाँ पर ट्रांसफ़र करने में प्रॉब्लम हो जाएगी। ये चीज़ें हैं। क्लियर हुआ? तो ये था आज की डेट का जो इंग्लिश में जो वहाँ पर बोला गया है कि आपको इंग्लिश में बोलना ज़रूरी है, तो ऐसा कुछ नहीं है, वो बोल सकते हैं अपनी रीजनल भाषा में, जब कि ये संविधान भी अधिकार देता है, आर्टिकल उन्नीस उनको अधिकार देता है कि वो अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी है, अपने विचार वो व्यक्त कर सकते हैं। और वहाँ पर हाई कोर्ट के अंदर राज्यपाल जो है वो चाहें तो राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट से अनुमति लेकर एक इंग्लिश के अलावा दूसरी लैंग्वेज भी इंक्लूड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था आज का एक टॉपिक जो न्यायालय की लैंग्वेज क्या होनी चाहिए। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आएगा, और समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को, लाइक करिए वीडियो को, और ज़्यादा ही पसंद आ गया है तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी और चैनल को भी। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, पीडीएफ सर, पीडीएफ कहाँ मिलेगी? अरे पीडीएफ मिलेगी ना आप लोगों को, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा आप लोगों को, कहाँ पर? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का भी मिलेगा, और बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर, मतलब कि आप जाएंगे तो ऐड होंगे, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे प्रोवाइड की जा रही हैं। बुक्स हो गई या फिर नोट्स हो गए, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएंगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.